क्राइम कंट्रोल और लोगों के साथ फ्रेंगली रिष्टा कायम कर पुलिसिंग करना होगी हमारी पहली प्राथमिक्ता हिमान्शू बिहार में पिछले दिनों तबादला और पोस्टिंग कई अधिकारियों का हुआ जिसकड़ी में सहरसा जिला में भी प्रशासनिक फिर बदल देखने को मिली कई अधिकारियों का फिर बदल के बीच एसपी के रूप में हमान्शू कुमार ने पदभार ग्रहन किया आज चालक वक खलासी ट्रक के अंदर सोय हुए थे रात्री में करीब साधे बारा बजे तीन अग्यात अपराद कर्मियों के द्वारा हथियार का भाई देखकर उनके पास से लगभग 3,000 रुपे एवं एक मुबाइल ले लिया जब अपराद कर्मियों के द्वारा दूसरे ट् सवारतीन अपराद कर्मियों में से एक अपरादी की भी मृत्यू ट्रक के चक्के के नीचे गिरने से कुचल कर हो गई मृतक अपरादी की पहचान रोशन कुमार पिता रामानंद यादव सकी कहरा ब्लॉक वार्ड नंबर 42 थाना वजिला सहरसा के रूप में हुई एवं गोली से जखमी ट्रक चालक सिपाही गोंडा की भी मृत्यू हो गई उक्त घटना के संबंद में ट्रक के खलासी सुनील चोहान ने फर्च बयान के आधार पर सदर थाना कान संख्या नवासी बटा 24 दिनाग 29 जन्वरी दो हजार चौबीस धारा 394 थ्री ओर टू थ्री फोट्स भाश शून्य द शून्य वी शून्य एवं 27 साम सेक्ट के गत्थि टीम के दौरा तकनीकी एवं मानवियो और सूचना के आधार पर घटना में शामिल दो प्राप्त कर्मियों को गिरफ्तार किया गिरफ्तार दोनों अभ्योक्तों के द्वारा घटना में अपनी समलिप्त सवीकार किया एवं उनके निसिन द ही पर घटना में जिला सहरसा के निवासी है उनके पास से एक देशी कट्टा, एक जिंदा कार्तुस, एक खोखा, एक फोल्डेबल जाकु बरामत किया गया है। लगभग दो ट्रक वाले शर्मा चौक के पास श्री श्याम रोड लिंग कंपनी ट्रांसपोर्ट के गोदाम के पास लगा कि वो स्वय वे थे जो कोहरा बहुत था इसलिए तो इसी बात का मौका इसी घटना का मौका उठाकर नातरी में करीब साहे बारा बजे तीन अग्यात अपराथ कर्मियों के दौरा हथ्यार के भैन दिखा कर उनके पास नगदी लगभग तीन दार उपया करहा जब आप अपरात कर्मियों के दवरा दूस्य ट्रॉक पर चड़ कर ड्राईवर से हथ्यार का भैन कर पया वोबाइल लुटनी प्रयास किया गया तो वह ट्रक वाल इसी क्रम में ऐसा भी हुआ था कि वो ट्रक एक अपराद कर्मी जो है वो एक्सिडेंट में ही एक मारा गया था स्पोर्ट पे ही मारा गया था जैसे यह सुचना हमारे नजर में आई तो एक विशेश टीम के बठन किया गया हम लोगों ने सदर की निरितुप में एवं इसे च अनुसंधान करते वे इस समयधनशील घटना को आगे बढ़ाया और इन्होंने फिर जो वेक्ति जो ट्रक से कुचला गया था उसकी पहचान की और उसी से उसके जो ग्याएंग है इसके बारे में हम लोगों को पता चला उक्त घटना के संबंध में ट्रक के जो खलासी है अर्द बयान पे सदर्फाना में 8924 केस हुआ जो 394 पे 302 34 एवं 27 आप्स एक्ट जिसमें धारा लगे वे और इसमें जो है हम लोगों ने आगे अनुसभान करते वे विगत दो दिनों में ही हम लोगों ने अन्य आपरात कर्मी थे क्योंकि तीन मैंने आपको बताया था सुन असको जो साथी इस घटा प्रयोक किया हुआ जो आंस था कट्टा उसको भी हम लोगों ने बरामाद किया साथ में कट्टे के साथ हम लोगों को एक कार्थूज भी बरामाद हुआ आगे की अनुसंधान भी जो है सो की जाएगी इसको स्कीडि ट्राइल में डाला जागा ता आप जो हमारी टीम है उन्हें प्रिस्क्रित किया है